नेक्स्ट हम देखेंगे materia medica में another very very important medicine Actaea spicata. Clinical indication of Actaea spicata. Actaea spicata बहुत छोटी ड्रग है, बहुत छोटी मेडिसिन है, लेकिन क्लिनिकली बहुत बड़ी मेडिसिन है। क्लिनिकली आप इसको बहुत अच्छे से यूज़ कर सकते हैं, फ्रिक्वेंटली आपको यूज़ हो सकती है, ठीक है। तो Clinical Indication Of Actaea Spicata जो है वो हम लोग देखेंगे। ये जनरली मार्केट में मदर टिंचर में 30 पोटेंसी में, 6 पोटेंसी में, 200 पोटेंसी में, 1 एम पोटेंसी में आती है। जब भी आप इसको यूज़ करें तो लोअर पोटेंसी आप यूज़ करते हैं तो आपको बेस्ट रिजल्ट मिलता है। लोअर पोटेंसी में यूज़ होने वाली ये वाली मेडिसिन है, लोअर पोटेंसी में ही अच्छा रिजल्ट देती है। 1 एम पोटेंसी में मुझे लगता है उतना अच्छा रिजल्ट नहीं देती है। आप लोअर पोटेंसी में यूज़ करें तो अच्छा रिजल्ट आती है। ये मैं अपने क्लिनिकल एक्सपीरियंस के बेस पे बोल रहा हूँ, सबका अलग अलग हो सकता है, लेकिन मैं अपना क्लिनिकल एक्सपीरियंस आपको बता रहा हूँ। तो जब भी हम एक्टिया स्पाइकाटा के बारे में बात करेंगे तो एक्टिया स्पाइकाटा आपके दिमाग में आनी चाहिए, या आपके पास ऐसा पेशेंट आ जाए जिसके बिल्कुल छोटे छोटे जोड़ों पर, स्मॉल जॉइंट्स पर, छोटे छोटे जोड़ों में दर्द हो रहा है, छोटे छोटे जोड़ों में स्वेलिंग आ गई है, छोटे छोटे जोड़ों में रेडनेस हो गई है, छोटे छोटे जोड़ों में रूमेटिज्म हो गया है, छोटे छोटे जोड़ों में गाउट जैसी कंडीशन बन रही है। यदि आपके छोटे जोड़ों में, स्मॉल जॉइंट्स में ये ट्रबल होता है तो आप समझ जाइए कि आपको आंख बंद करके रूमेट एक्टिया स्पाइकाटा के बारे में सोचना चाहिए। तो एक्टिया स्पाइकाटा स्मॉल जॉइंट पे वर्क करने वाली मेडिसिन है, ठीक। ये आपके दिमाग में पिक्चर बनी होनी चाहिए। अब आगे बात करते हैं, यदि हम बात करें हमारे जो फिंगर्स हैं, हमारी कोई भी राइट लेफ्ट कोई फिंगर के जोड़ों में यदि आपको दर्द मिलता है, स्वेलिंग मिलती है, रेडनेस मिलती है, मूवमेंट करने से दर्द होता है, तो आपको यूज करना चाहिए एक्टिया स्पाइकाटा। क्या मिलती है? दर्द मिल रहा है तो एक्टिया स्पाइकाटा, दर्द के साथ स्वेलिंग है तो एक्टिया स्पाइकाटा, दर्द के साथ रेडनेस है तो एक्टिया स्पाइकाटा, दर्द के साथ आपको यहाँ पर क्या मिल रही है, मूवमेंट करने में आपको दर्द हो रहा है, यहाँ पर खासकर मूवमेंट करने में दर्द हो रहा है तो एक्टिया स्पाइकाटा है, ठीक। या हम बोलेंगे रूमेटिज्म हो गया है आपकी उंगलियों में, ठीक है, जिस रूमेटिज्म में आपको जोड़ों में दर्द मिलता है, छोटे जोड़ों में मिल सकता है, छोटे जोड़ों के रूमेटिज्म में, या गाउट में भी आपको मिल सकता है। किसी भी कारण से हो आपको यूज करना है एक्टिया स्पाइकाटा। आगे हम बात करते हैं, आपकी जो उंगली हैं, उंगलियों में कहीं पर भी, यहाँ कहीं पर भी आपको दर्द हो रहा है तो आपको एक्टिया स्पाइकाटा यूज करना है, ठीक है। उसके बाद करते हैं रिस्ट। यदि रिस्ट में आपको दर्द हो रहा है मूवमेंट करने में, ठीक है, एक्टिया स्पाइकाटा। दर्द के साथ स्वेलिंग है तो एक्टिया स्पाइकाटा, रेडनेस है तो एक्टिया स्पाइकाटा, मूवमेंट करने में ही दर्द होता है तब भी एक्टिया स्पाइकाटा आपको देना है। या रूमेटिज्म ऑफ रिस्ट जॉइंट आ गया है तो भी एक्टिया स्पाइकाटा आपको यूज करना है, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं एंकल। एंकल जॉइंट जो होता है आपके, ठीक है, एंकल जॉइंट्स में, ठीक, एंकल जॉइंट जो होते हैं, एड़ी के पास का जो जॉइंट होता है वो एंकल जॉइंट में स्वेलिंग है तो आपको एक्टिया स्पाइकाटा, दर्द के साथ स्वेलिंग है, दर्द के साथ रेडनेस है, ठीक है, मूवमेंट करने में आपको दर्द होता है, खड़े होते हैं वैसे ही दर्द होता है, सर एंकल जॉइंट में होता है, राइट हो लेफ्ट हो, एक्टिया स्पाइकाटा से अच्छी कोई दवा नहीं है। लोअर पोटेंसी यूज करो, देखिए बिल्कुल इफेक्टिव रिजल्ट देगा। इसके अलावा हम बात करते हैं जो आपके पैरों के अंगूठे हैं, उंगलियां हैं, यदि वहां के जॉइंट्स में आपको दर्द होता है तो वेरी वेरी इफेक्टिव मेडिसिन है एक्टिया स्पाइकाटा, जो आप यूज कर सकते हैं, बहुत लाजवाब रिजल्ट देता है। तो टोस में भी आपको मिलेगा वहां, ठीक है। इसके अलावा बात करते हैं जो हमारे रिब्स होती हैं, रिब्स, रिब्स में यदि आपको रिब्स मतलब जो आपकी यहाँ की जो हड्डियां हैं, रिब्स बोन है, यहाँ पर छोटे छोटे जॉइंट्स होते हैं, यदि यहाँ पर आपको दर्द हो रहा है, रिब्स में दर्द हो रहा है, सांस लेते समय, सांस छोड़ते समय, खांसने में, ठीक है, यदि कोविड इन्फेक्शन है वो तो लंग्स के कारण है, लेकिन यदि आपको कोई इन्फेक्शन नहीं है और थोड़ा सा आप हंसते हैं, बात करते हैं और आपको रिब्स में दर्द होता है, तब भी आप एक्टिया स्पाइकाटा ले सकते हैं। सांस लेने में रिब्स में दर्द हो रहा है, एक्टिया स्पाइकाटा ले सकते हैं। लंग्स का कोई इन्फेक्शन नहीं है, उसके बावजूद आपके चेस्ट में खासकर रिब्स में दर्द होता है, या रिब्स का रूमेटिज्म हम बोल दें, मेडिसिन है एक्टिया स्पाइकाटा, बहुत ही इफेक्टिव दवा है। छह पावर यूज करके देखिए, सौ परसेंट आपको रिजल्ट मिलेगा। इसके अलावा बात करते हैं, थोड़ा सा हमने काम किया, थोड़े से हमारे हाथ ने काम किए और रेडनेस आ गई, स्वेलिंग आ गई और दर्द होने लगा। थोड़ा सा आपने काम किए, ऑटोमेटिक छोटे छोटे जोड़ों में स्वेलिंग आने लगती है और स्वेलिंग आने के बाद उसमें क्या होने लगता है, आपको रेडनेस हो जाती है और कई बार दर्द होता है, ठीक है। स्वेलिंग के साथ दर्द हो जाए, स्वेलिंग प्लस रेडनेस प्लस दर्द हो जाए, आपको मेडिसिन है। और ये प्रॉब्लम में क्या होगी, मूवमेंट करने से और बढ़ेगी, मेडिसिन है एक्टिया स्पाइकाटा, ठीक है। दर्द कुछ नहीं हुआ लेकिन आपने काम किया, स्वेलिंग आ गई छोटे जोड़ों में, मेडिसिन है एक्टिया स्पाइकाटा। आपने थोड़ा ज्यादा चल लिया, एंकल जॉइंट में स्वेलिंग आ गई, एक्टिया स्पाइकाटा। दर्द होने लगा, एक्टिया स्पाइकाटा। लंबे समय तक खड़े हो गए, एंकल जॉइंट में दर्द होने लगा, एक्टिया स्पाइकाटा आप दे सकते हैं। आगे बात करते हैं ये रिस्ट के रिस्ट पे बहुत गजब काम करती है, स्पेसिफिक बुक में बताया गया है, ठीक है। और मैंने उस on the basis of book भी इसको यूज किया है। यदि रिस्ट जॉइंट की कोई भी प्रॉब्लम हो, फ्रैक्चर को छोड़ के, फ्रैक्चर को छोड़ के रिस्ट जॉइंट में कोई भी प्रॉब्लम होती है, दर्द होता है, स्वेलिंग होती है, रेडनेस होती है, मूवमेंट करने से दर्द होता है, रूमेटिज्म हो गया, गाउट हो गया, जो आप बोलते हैं, रिस्ट जॉइंट में यदि कोई प्रॉब्लम होता है, राइट और लेफ्ट कोई से भी, आपकी पहली दवा एक्टिया स्पाइकाटा होना चाहिए। कई बार चोट लग जाती है, गाड़ी से गिर गए, चोट लग गई, तो कई बार क्या होता है, यहाँ दर्द होता तो हो सकता है कि आप पहले आर्निका दे दें, आर्निका दे दें, आर्निका दे दी और उसके बाद भी सालों के बाद भी आपका दर्द बना ही हुआ है, तब फिर आप एक्टिया स्पाइकाटा, पहले आपको आर्निका देनी पड़ेगी क्योंकि आपको ब्लंट इंजरी लग गई है तो वो आर्निका देनी है, लेकिन उसके बाद आपको फिर एक्टिया स्पाइकाटा की ओर आपको आना पड़ सकता है। एक्टिया स्पाइकाटा आप वहां पर यूज कर सकते हैं। रिस्ट जॉइंट की कोई भी प्रकार के दर्द, पेन, रूमेटिज्म, गाउट, कोई भी प्रॉब्लम हो जॉइंट की, रिस्ट जॉइंट की मेडिसिन एक्टिया स्पाइकाटा आपको देना है, ठीक। और आगे बात करते हैं पैरालाइटिक वीकनेस ऑफ हैंड। उनको कई बार लगता है कि जो उसके रिस्ट है उसमें पावर नहीं बचा है। कई बार पेशेंट आता है, बोलता है कि सर मेरे जो रिस्ट है यहाँ अच्छा सा लग रहा है कि कोई ताकत ही नहीं है, ऐसा लग रहा है कि उसमें शून्यपन आ गया है, जबकि सब कुछ है लेकिन उसको ऐसा फील हो रहा है। और कई बार ऐसा हो भी सकता है due to rheumatism, due to joint में कोई भी स्वेलिंग हो गई, या फिर वहाँ की जो नर्व की जो मूवमेंट है वो खराब हो रही हो, नर्व इन्फेक्शन हो रहा हो, तभी तो आपको पेन होता है। तो यदि आपके रिस्ट जॉइंट में ऐसा फील हो रहा है कि उसके हाथों में किसी प्रकार का कोई भी ताकत नहीं है, वो कुछ नहीं कर पा रहा है, तब भी आप मेडिसिन दे सकते हैं एक्टिया स्पाइकाटा। तो एक्टिया स्पाइकाटा आपको यूज़ करना है स्मॉल जॉइंट्स पे, बॉडी के कहीं भी स्मॉल जॉइंट्स में काम कर सकता है, एंड खासकर आपको बताएं रिस्ट पे तो बहुत लाजवाब काम करती है, ठीक है। लोअर पोटेंसी में यूज़ करें, बहुत ही इफेक्टिव रिजल्ट आपको मिलता है। इसके अलावा हम बात करते हैं, यदि आप मेरा जनरल पैथोलॉजी का जो सेकेंड ईयर के बच्चे हैं, ठीक है, फर्स्ट ईयर के जो नए बच्चे हैं, उनके लिए खासकर आप ऑर्गन ऑफ मेडिसिन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। मेरे ऐप में जाके उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इसके अलावा गायनेकोलॉजी जो थर्ड ईयर में आप पढ़ते हैं, बहुत ही इफेक्टिव उसमें जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो आपको बताए गए हैं, और वीडियोस लगातार उसमें आते जाएंगे, अभी लगातार वीडियोस में भी आते जाएंगे। अभी 21 करीब वीडियोस हैं, लेकिन वीडियो आपके आते जाएंगे, कंप्लीट कोर्स कराया जाएगा वो, ठीक है। इसके अलावा वो आपको 12 टिश्यू रेमेडीज का कोर्स ज्वाइन करना है तो वो भी आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक जो है ऐप की डिस्क्रिप्शन में दी है, वहाँ से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके अलावा कोई क्वेश्चन तो मुझे कमेंट कर सकते हैं, और यदि आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ लाइक करें, ताकि मुझे मालूम चले कि वाकई मेरे वीडियो इफेक्टिव हैं, आपको पसंद आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं।